तो साथ हम बात करेंगे कंपोजिशन ऑफ ए फंक्शन। अब फंक्शन बेसिकली क्या है? फंक्शन इज एक बेसिकली प्रोसेस है जिसके अंदर आप एक सेट ऑफ इनपुट देते हैं और आपको सेट ऑफ आउटपुट मिल जाती है, ठीक है। यानी हर इनपुट के अगेंस्ट आपको एक आउटपुट मिलेगी, ठीक है। तो बेसिकली ये हमारे पास बन जाएगा फंक्शन, ठीक है। ये हमारे पास बन जाएगा फंक्शन, यानी एक सिंगल इनपुट एक सिंगल आउटपुट के साथ मैप हो रही है। जैसे साइन आपके कैलकुलेटर पे अगर आप देखें, साइन जो कि एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, साइन एक फंक्शन है। आप कहते हैं साइन, लेट से आप साइन 45 करते हैं। अब साइन 45 जो है वो एक फंक्शन है जिसके अंदर आपने 45 इंसर्ट किया, साइन आपने वैल्यू दे दी which is equal to 1 over square root two, 1 over square root two. इसका मतलब ये हुआ कि आप इसके अंदर इनपुट डालते जाएंगे साइन 30, साइन 60, तो आपको उसके अकॉर्डिंगली ये साइन जो है वो वैल्यू देता जाएगा। सो इस तरह से ये बन गया फंक्शन, ठीक है। अब कंपोजिशन ऑफ फंक्शन क्या है? लेट्स से हमारे पास एक फंक्शन है, यानी फंक्शन को कंपोज करने जा रहे हैं, हम खुद फंक्शन को कंपोज करेंगे, ठीक है। देखें एक फंक्शन है हमारे पास एफ ऑफ एक्स, ठीक है, which is equal to two x plus one, ठीक है। एक फंक्शन है जी ऑफ एक्स जो कि बराबर है you know चलें फोर एक्स, ठीक है, फोर एक्स के इक्वल। अब हम फाइंड आउट करेंगे, अब हम एक फंक्शन कंपोज करते हैं, let's say f of f of g of x, f of g of x जो है वो किसके इक्वल होगा। लेट से मैंने एक फंक्शन कंपोज किया, अब ये किसके बराबर होगा। देखिए हम इसको इसको अंडरस्टैंड करें। सबसे पहली बात कि एफ ऑफ जी ऑफ, ये ब्रैकेट में ऑफ के लिए यूज कर रहा हूं, यहाँ पे इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एफ ऑफ एफ, बल्कि एफ ऑफ ओ लिखिए, f of g of g of x, f of g of x, आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, यानी इसको लिखने का ये भी वे है हमारे पास, ठीक है। आप देखें यहां पे हम स्टडी करेंगे, इन्हें दोनों इक्विवेलेंट स्टेटमेंट है, ठीक है। अब हम स्टडी करेंगे f of g of x actually है क्या। देखें हम ये बात जानते हैं कि फंक्शन में डोमेन और रेंज होती है। अब x जो है यहाँ पे जो भी आप x की वैल्यूज इंसर्ट करते जाएंगे वो बेसिकली डोमेन कहलाएगी, और आपके पास जो values f of x which is actually equal to y, जो इसको सॉल्व करने के बाद आंसर्स आते जाएंगे वो आपके पास कहलाएगी रेंज, ये आपके पास कहलाएगी रेंज। इसी तरह से जी ऑफ एक्स डेफिनेटली ये भी एक फंक्शन है, इसमें भी जो x है वो आपके पास डोमेन के तौर पे आ रहा है, और जब g of x complete find out करेंगे, आई मीन कंप्लीट इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे भी एफ ऑफ एक्स कंप्लीट की बात की थी which is equal to y, ये भी डेफिनेटली वाई के इक्वल होगा, इसकी भी एक कहलाएगी रेंज। यानी आपने लेट सपोज 2 रखा तो 2 डोमेन है तो 4 2 ज़ार 8, 8 रेंज में आ गया, ठीक है। अब देखिए हम f of g of x को कैसे फाइंड आउट करेंगे। मतलब ये हुआ कि जब भी आप किसी वैल्यू के ऊपर फंक्शन को फाइंड आउट इवेलुएट करते हैं, उसकी कीमत मालूम करते हैं, यानी एक डोमेन के अगेंस्ट वो क्या रेंज देगा, तो आप उस एक्स की जगह वैल्यू इंसर्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखें एफ ऑफ एक्स की जगह, यानी इस ब्रैकेट में ये ब्रैकेट है, ये एक्स को रिप्लेस करे। अगर आप देखें तो ये एक्स के बराबर है, ठीक है, यानी ये एक्स के बराबर है। ये यहाँ पे क्या है, ये एक्स के बराबर है। इसका मतलब है यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, यहाँ पे जब आपको एक्स नजर आ रहा है तो आप फंक्शन जो है उसके अंदर भी आपको एक्स नजर आ रहा है। इसका मतलब है जब यहाँ पे जी ऑफ एक्स होगा तो यहाँ पे भी आपको जी ऑफ एक्स नजर आना चाहिए। इसका मतलब है f of g of x जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, two into g of x plus one, ठीक है, two into g of x plus one, ठीक है। आपको I think बात समझ आ गई होगी, ठीक है। आ, देखें इसको खुद ही अगर आप देखें तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि जी ऑफ एक्स जो है बेसिकली, जिससे आपने यहाँ पे एक्स को एज ए डोमेन के तौर पे ले लिया, सिंपल एक्स को डोमेन पे, अब जी ऑफ एक्स जो है वो डोमेन है। लेकिन मजे की बात यह कि ये डोमेन जो है वो एक जी ऑफ एक्स फंक्शन है जिसकी ये रेंज है, ठीक है। आप देखें यहाँ पे दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग, यानी यहाँ पे जो जी ऑफ एक्स है वो अगर देखा जाए तो जी ऑफ एक्स तो एक फंक्शन है जो कि रेंज है। यानी फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल मैं यूं करता हूं, मैं कहता हूं जी let's say x is equal to four पे हम इवेलुएट करते हैं, x equal to four पे हम इवेलुएट करते हैं किस फंक्शन को, इसी फंक्शन को f of g of x को इवेलुएट करते हैं। करें, देखें जी, हम जी ऑफ पहले फोर फाइंड आउट करेंगे because ji of x हमने फाइंड आउट करना है। पहले आप g of f, g of four find out करें, तो जी ऑफ फोर के लिए आप फोर टाइम्स फोर लिखेंगे तो is equal to sixteen, is equal to sixteen. यहाँ पे याद रहे कि देखें यहाँ पे एक्स की जगह मैंने क्या पुट किया, फोर इनपुट के तौर पे। जब मैंने इनपुट के तौर पे फोर पुट किया तो आपको g of four is equal to sixteen, sixteen जो है वो एज ए आउटपुट आ गया। अब ये वाली जो आउटपुट है, because g of x actually g of four, अब ये बेसिकली चूंकि फोर पे फाइंड आउट कर रहे हैं तो जी ऑफ फोर किसके इक्वल आ गया, सिक्सटीन के इक्वल। इसका मतलब है यहाँ पे जब आप f of g of four find out करेंगे तो किसके इक्वल होगा, two into g of four plus one के इक्वल। अब जी ऑफ फोर किसके इक्वल है, ठीक है, इसको भी देखें, g of f, g of four किसके इक्वल है, तो डेफिनेटली जी ऑफ फोर किसके इक्वल है, f of g of four equal है सिक्सटीन के। तो इसका मतलब है अगर मैं यहाँ पे g of four as it is लिख दूं, ठीक है, g of four as it is लिख दूं तो ये आ जाएगा two into g of four है किसके इक्वल, सिक्सटीन के इक्वल। आप यहाँ पे सिक्सटीन भी इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन चूंकि आप ये फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं, इवेलुएट कर रहे हैं, इसलिए आप f of g of four is equal to into sixteen plus one, तो two into sixteen thirty two plus one thirty three, thirty three answer है। क्योंकि देखें जी ऑफ सिक्सटीन या I mean ji of four और टू इंटू सिक्सटीन, because ये दोनों इक्वलेंट हैं। आप यहाँ पे देखें जी ऑफ फोर जो है वो बिल्कुल बराबर है आपके सिक्सटीन के, तो इसलिए आपने चाहे आप यहाँ पे भी सिक्सटीन लिखते हैं, तो बेसिकली हमने फंक्शन टू फंक्शन इसको इवेलुएट किया। तो ये आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा कि जो कंपोजिशन ऑफ फंक्शन होती है उसमें आप गिवन सेट की जो जब आप दो फंक्शन को लेट सपोज कंपोज करते हैं तो आप जो जिस फंक्शन को एज एन इनपुट ले रहे होते हैं वो बेसिकली एक कंप्लीट फंक्शन होता है जो जिसकी वो वैल्यूज ली जाती हैं जो उसकी आउटपुट में आती है, यानी उसकी रेंज में आती हैं। यानी अब अगर आप देखें तो हम ऐसे करते हैं कि तो था f of g of x, अगर हम g of f of x find out करते हैं इसी केस के अंदर, अगर मैं g of f of x find out करूंगा तो वो एक डिफरेंट नंबर आएगा, g of f of x, इसको देखें यानी ये किसके बराबर होगा। अब इस चीज को भी अंडरस्टैंड करें। अब आपको पता है, यहाँ पे मैं दोबारा लिख दूं कि g of x is equal to four x है, फोर एक्स है, और एफ ऑफ एक्स जो है वो इक्वल टू किसके है, वो इक्वल है टू एक्स प्लस वन के, ये याद रहे आपको, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हम किस तरह से करेंगे, ये भी एक इंटरेस्टिंग सा अभी हमारे पास सिचुएशन बन चुकी हुई है। देखें हम किस तरह से करेंगे जी, g of f of x, इसका मतलब है कि सबसे पहले तो आप फाइंड आउट कर लें। अब सबसे पहले तो आप देखें g, g of f, f of x आएगा किसके equal, g of f of x equal आएगा, क्योंकि यहाँ पे जब आपने यहाँ पे यहाँ पे x रखा था तो यहाँ पे भी x आया था। अब जब यहाँ पे आप f of x रखेंगे तो इसका मतलब यहाँ पे भी f of x आएगा, ये इक्वल आ जाएगा four into f of x, four into f of x। तो ये आपके पास g of f of x define हो गया। अब आप let suppose x is equal to four पे चलें, ये भी फोर पे फाइंड आउट करते हैं, x equal to four पे इसको भी फाइंड आउट करते हैं और देखते हैं यहाँ पे क्या आंसर आता है। यहाँ पे हमारे पास क्या आंसर आएगा जी, आप देखें g of f of four is equal to four into f of four, ठीक है, यानी because of f of four। अब यहाँ पे पहले आप f of four find out तो करें, f of four आएगा, f of four हमारे पास आ जाएगा two into four plus one, two two ज़ा फोर ज़ार एट, फोर टू ज़ार एट, फोर टू ज़ार, टू फोर ज़ार एट प्लस वन नाइन, तो ये नाइन आ गया। इसका मतलब एफ ऑफ फोर तो आता है नाइन, ठीक है, एफ ऑफ फोर तो आता है नाइन। इसका मतलब अगर आप यहाँ पे नाइन इंसर्ट कर दें, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में करेंगे आप, मैं शॉर्ट फॉर्म में कर रहा हूँ, यहाँ पे भी नाइन इंसर्ट कर दें, नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स, ठीक है, नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स। इसका मतलब है अगर ऊपर आंसर देखें तो वो आया था थर्टी थ्री, यहाँ पे अगर आप आंसर देखें तो ये आ रहा है थर्टी सिक्स, यहाँ पे आंसर आ रहा है थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे हमें मालूम हुआ कि ये जो है ये भी एक यानी f of g of x और g of f of x दो जो है वो डिफरेंट वैल्यूज आ रही हैं, ठीक है, क्योंकि देखें आप कॉन्सेप्ट भी डिफरेंट है कि यहाँ पे यानी f of g of x में f of g of x में क्या हुआ था कि आपका यानी यहाँ पे मैं शो कर रहा हूँ आपको तो एक comparison f of g of x में ये हुआ था कि जी ऑफ एक्स की जो रेंज थी वो एफ ऑफ एक्स की डोमेन बनी थी, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें f of g, g of f of x में कि एफ ऑफ एक्स की जो रेंज है वो जी ऑफ एक्स की डोमेन बन रही है। तो इस तरह से इन दोनों की वैल्यूज डिफरेंट आई हैं। अक्सर आप थ्री, थ्री फंक्शन को भी कंपोज करते हैं, थ्री फोर जितने फंक्शन को मर्जी कंपोज कर लें। यानी यहाँ पे देखें लेट्स से हमारे पास अगर इसी को रखें f of x is equal to two x plus one, ठीक है, two x plus one, g of x is equal to you know four x, ठीक है, चलें एच ऑफ एक्स कर लें, h of x is equal to x let's say. तो आप एक फंक्शन डिफाइन करें f of g of h of x, h of x, ये मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया है। अब ये जो है कंपोज किया, अब इसको किस तरह से, ये किसके इक्वल इक्वल होगा, अगर मैं यहाँ पे फाइंड आउट करूँ तो देखें यहाँ पे ये किसके इक्वलेंट आ जाएगा, ये आ जाएगा देखें एफ ऑफ, एफ ऑफ पहले आप लिखेंगे टू, यानी मैं अगर इसको लिखूं two into g of x, ठीक है। What is g of x? G of x है जी, जी एक्चुअली है फोर, या बल्कि आप स्टेप बाय स्टेप कर ले, आपको इस तरह ज्यादा समझ आ जाएगी, ठीक है। सबसे पहला स्टेप होगा कि आप let suppose x equal to के लिए इवैल्यूएट कर लें, आपको ज्यादा समझ आएगी। टू के लिए इवैल्यूएट कर लें। सबसे पहले हम करेंगे h of x. H of x है किसके इक्वल है, यानी h of two. H of two देखते हैं तो वो टू के इक्वल ही आया था, इसका मतलब है एच ऑफ एक्स तो हो गया टू के इक्वल, ठीक है। अब g of h of x find out करें, g of h of x find out करें। अब जी ऑफ एक्स है फोर एक्स के इक्वल, तो यहाँ पे क्योंकि एच ऑफ एक्स आपने लगाया तो four into h of x हो जाएगा। आप एच ऑफ एक्स है किसके equal, h of x equal है टू के, बिकॉज टू पे फाइंड आउट करें तो फोर टू ज़र एट। अब इस पूरी की वैल्यू आ गई एट, इसका मतलब है कि f of f of g of h of x किसके इक्वल हो जाएगा, वो हो जाएगा आपके पास two into two into g of h of x plus one के इक्वल, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कि एक्चुअली ये कंप्लीट पूरा किसके इक्वल है, ये तो टू, ये तो एट के इक्वल है। यहाँ पे अगर आप देखें तो this is equal to eight, तो ये आ जाएगा two into eight plus one, sixteen plus one which is seventeen. तो आप देखें तीन Functions के अंदर भी हमने कंपोजिशन कर ली, तीन फंक्शन को भी हमने इकट्ठा कंपोज कर लिया। अक्सर आप देखते हैं यानी सेम फंक्शन की कंपोजिशन होती है, यानी जैसे f of f of x भी हो सकता है, ठीक है, इसी तरह f of f of f of x भी हो सकता है, जो कि अक्सर दीज आर नॉट इक्विवेलेंट, मैं इक्वल नहीं लिख रहा, ठीक है। यानी टू फंक्शन की कंपोजिशन जो कि समटाइम यानी ये एफ स्क्वायर की फॉर्म में भी लिखी जाती है। अगर तीन फंक्शन की कंपोजिशन इकट्ठी है, यानी जैसे f of f of f of x लिख लें, ठीक है, तो इसको आप एफ थ्री भी लिख सकते हैं। अक्सर आपको इस तरह से भी ये नजर आएगा।